Reason why I started hating OYO rooms वैसे तो मैंने बहुत सारे OYO rooms के रिव्यू वीडियो बनाई है। अलग अलग OYO rooms में पर्सनली जाके विज़िट किया है और उनको रिव्यू भी किया है। लेकिन अब OYO rooms में ना बहुत सारी प्रॉब्लम्स है, जैसे कि check in denial room online book करने के बाद भी आपको चेक इन नहीं दिया जाता है। Second one is hotel charging extra amount. भाई साहब, आपने ऑनलाइन बुक कर दिया होटल को, आप जाते हो चेक इन के लिए और आपको पता चलता है कि होटल वाले 500 या फिर हज़ार रुपए आपसे एक्स्ट्रा मांग रहे हैं। भाई किस बात के मांग रहे हैं, I don't know. And the third problem is, ये तो बहुत ज्यादा मेजर प्रॉब्लम है, आपने ऑनलाइन बुक कर दिया, आपने पेमेंट भी कर दिया, होटल में चेक इन के वक्त आपको पता चलता है कि होटल ने दो महीने पहले ही OYO रूम के साथ अपना टाई अप ब्रेक कर दिया है। तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि भाई यहाँ पे प्रॉब्लम किसकी है, ओयो रूम की है जो कि डी लिस्ट होने के बाद भी अभी भी ये दिखा रहे हैं, या फिर होटल वालों की है, या फिर रितेश अग्रवाल जी की है। So let me know your views in the comment section below. And यार अगर आपने ऐसे कभी प्रॉब्लम फेस की है तो यार वो भी बता देना।